आज टीवी चैनलों के माध्यम से श्री राहूल गांधी जी जो मनिपूर गए हुए हैं उनके खबरों को हम देख पा रहे हैं बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि राहूल गांधी जिस जिद के साथ मनिपूर गए हैं वो जिद उचित नहीं है जागरुक होके जाना चाहिए था जिद और स्टबर्नेस जब सिचुएशन इस प्रकार की हो तो हृदय में सेंसिटिविटी होनी चाहिए जागरुकता होना चाहिए जिद और स्टबर्नेस नहीं होनी चाहिए मगर मनीपूर की जो एड्मिनिस्ट्रेशन है उन्होंने एक रिक्वेस्ट किया उन्होंने request किया कि विगत दो-तीन दिन से जबसे राहूल गांधी जी का मनिपूर आने का खबर मनिपूर के local news channels में चल रहे हैं, अकबारों में छप रहे हैं राहूल गांधी जी के visit को लेकर काफी protest मनिपूर में हो रहे हैं राहूल गांधी जी और जो Congress Party है, मनिपूर में कई legacy issues हैं आज जो परिस्थिती हम मनिपूर में देख रहे हैं, इन कुछ legacy issues के कारण हैं जिसमें Congress Party का एक बहुत बड़ा हाथ है I don't want to visit those issues because of the sensitivity attached to them मैं भी उनका यहां उदाहरन रखना नहीं चाहता हूँ क्योंकि यह विशय बहुत गंभीर है, sensitive है और हमें समझना होगा कि एक-एक शब्द जो हम कहते हैं वो effect डालता है मनिपूर के situation पर तो स्वभाविक रूप से राहुल गांधी जी के जाने से पहले आप सबने कल टीवी में देखा होगा कि वहां की जो student union है, all money poor student union उन्होंने press conference करके राहुल गांधी जी के visit को boycott करने की मांग भी की थी और क्यों boycott किया था वो legacy issues को enumerate किया था इन student unions ने कई civil society organizations जिसको CSOs कहते हैं CSOs ने भी अवहान किया था कि राहुल गांधी जी इन परिस्थिती में मनिपूर ना आए और यहां चिंगारी भड़काने का काम ना करे मगर फिर भी राहुल गांधी जी नहीं माने मेरा पाई भी अर्थात हमारी वहाँ जो महिलाएं हैं जो माताएं हैं मनिपूर में उनके कई संगठनों ने भी राहुल गांधी जी के खिलाफ उनके विजिट के खिलाफ आवाज बुलंद किया था इन सब को ध्यान में रखते हुए जब राहुल गांधी जी आज सुबह लगभग 11 बजे के आसपास इमफाल में उत्रे हवाई अड़े पर और उससे पहले भी कम्यूनिकेशन के माध्यम से राहुल गांधी जी को और उनके दफ्तर को कहा गया एक रिक्वेस्ट किया गया सरकार ने उनसे रिक्वेस्ट किया कि राहुल जी आप चुडाचांदपूर जाना चाहते हैं रिलीफ कैम्प विजिट करना चाहते हैं कोई बात नहीं आपका अधिकार है बिल्कुल जाइए कोई आपको रोकेगा नहीं मगर सडकों पे कुछ लोग प्रोटेस्ट करके आपके खिलाफ नारे बाजी करने के लिए उतारू हैं हम चाहते हैं कि आपकी सुरक्षा के लिए और यहां की सेंसिबिलिटी के लिए जो सेंसिटिव सिच्वेशन है तो उचित होगा आप हेलिकॉप्टर लेके चुडाचांदपूर जाएं और मैं आपको बता दू मानिय अगरह मंत्री श्री अमिज शाह जी जब दोरे पर गए थे मनिपूर में तो उन्होंने वहां जायजा लेने के पश्चात एक हेलिकॉप्टर सर्विस तीन स्थानों पर चालू किया था चुडाचांदपूर जाने और आने के लिए मोरे जाने और आने के लिए और कांगपोपी जिला जाने और आने के लिए मानिय अमिज जी के निर्देश अनुसार वहां चौपर सर्विस हेलिकॉप्टर सर्विस चालू की गई थी मात्र धाई हजार रुपे कीमत है 2,500 रुपीज पेमेंट करने पर आप चुराचानदपूर जा सकते हैं तो administration ने राहुल गांदी जी से request किया आप एक परचा कटाईए और please you take the helicopter to चुराचानदपूर इससे सडक रूट जो है उस सडक रूट पे किसी प्रकार की वहाँ पर गरबड़ी होनी की आशंका है लोग बाहर निकलने के लिए जो इच्छुक है आपको प्रोटेस्ट करने के किलाफ वो नहीं होगा और यहाँ वील मेंटेन काम मगर राहुल गांधी मानते नहीं है उनको मुहबत का दुकान खोलने की जल्दी है जटापट किसी से बिना मशुरा किये जिद करते हुए वो निकल गए और वही हुआ जिसका अंदेशा था अभी मैं देख रहा था टेलिविजन चैनल पे लोग सडकों पर उतर करके राहुल गांधी गो बैक अपने हाथों में प्लैकार लिये हुए राहुल गांधी जी के खिलाफ नारे लगा रहे हैं उनसे सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर इतनी गलतियां कॉंग्रेस ने पहले क्यूं की हुई थी कि आज वो सॉल्व नहीं हो पाए हैं आज तक और अब राहुल जी की काफिले को विश्नुपूर में एक स्थान है विश्नुपूर विश्नुपूर में जब वहां बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ राहुल जी के खिलाफ तो वहाँ रोकना पड़ा और राहूल जी खुद वहाँ से अब U-turn लेके वापस आ रहे हैं यही अगर राहूल जी सुबह करते एड्मिनिस्ट्रेशन की बात मानते हेलिकॉप्टर से चुराचानपूर जाते तो आज मनिपूर आज जो टियर गैस चले हैं आज जो स्थिती थोड़ा तनाव पूर्ण इम्फाल में बना है यह मनिपूर में नहीं होता मुझे लगता है कि राहूल जी की यह बिहेवियर इट वस हाईली इर्रस्पॉंसिबल I always say राहूल and responsibility never traveled together He has again proved the same today He should have been more responsible, more sensitive towards the issue of मनिपूर June 13 से, 13 जून से, अब तक शान्ती थी किसी प्रकार की कोई बड़ी घटना, दुरगटना और किसी की जान नहीं गई थी और मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है आज सुबह, एक विक्ती के जान के जाने की खबर है दुखद खबर है और हाथ जोड के कहना चाहते है The situation is coming under control Let's not fight for petty political gains जब situation control की तरफ बढ़ रहा है अब आगजनी नहीं है अब गोली नहीं चल रही है लोग एक दुस्रे को नहीं मार रहे है वैसे में राजनीती के माध्यम से अगर माहूल को बिगाडने की कोशिश की जाती है तो ये उचित नहीं है मुझे इतना ही कहना था और मुझे लगता है चुँकि ये बाइट है और एक बहुत sensitive विशह पर मैंने अपने विशह को रखा है हम सब इसको समझेंगे एक एक शब्द जो हम कहते हैं इट हैस सम इफेक्ट इन मनिपूर तो वी आल वोड़ बी रिस्पॉंसिबल वी आल वोड़ बी रिस्पॉंसिबल सिटीजन्स अफ इस कंट्री यह अपील मेरे हर कंग्रेसी और हर अपोजिशन लीडर से है थैंक यू सो मच